अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चो इससे पहले हमने सबक नंबर एक बक्र नू कुटुम पढ़ा था आज उसी सबक की हम खाली जग्या भरने जा रहे हैं तो आप जानते हैं के इस सबक के अंदर बक्र और सईद और जैनब ये सब बच्चे थे तो आप ने पढ़ा था सबक के अंदर के बक्र यद्रसु फी अल अव्वल तो अब ये जो हमने खाली जग्या नंबर एक के अंदर खाली जग्या भरनी है तो हमने पढ़ा था के बक्र जो है वो जामियत अल उम्मुल कुरा यूनिवर्ष्टी में पढ़ता है तो यूनिवर्ष्टी है इसके लिए वो कॉलेज में पढ़ता है तो कॉलेज को कहते है अल मुस्टवी तो हमने ये खाली जगा के अंदर अल मुस्टवी भरा अल मुस्टवी अव्वल यानि बक्र कॉलेज में पहले साल में पढ़ता है दूसरी खाली जगा के अंदर यजहबु सईद Иلا मदरसती अब मदरसती कहते है शाड़ा को यानि इस्कूल जो होता है उसको मदरसती कहते है तो यजहबू साइद इला मदरसती फी अब वो मदरसे में कब जाता है तो मदरसे में कब जाता है तो खाली जगा सब्बा सब्बा इटले सवार सब्बा इटले सवार इसके बाद खाली जग्या नमबर तीन तता कववनू अस यानि कुटुम के अंदर कौन कौन रहते हैं कुटुम के अंदर कौन कौन हैं तो कुटुम के अंदर पहले अफराद जो है वो है पिता जी यानि वालिद और दूसरे अफराद जो है वो है उनकी अम्मी यानि वालिदती और फिर है भाई और फिर उखती तो हमने खाली जिग तिलमीजुन साइड तिलमीजुन साइड तिलमीजुन फी सफुर राबिया तो हमने यहापे खाली जगा में सफुल बरा सफुल सफ एडले धोरन राबिया एडले चोथा धोरन में बढ़े छे साइड चोथे धोरन में पढ़ता है फिर या मलू या मलू यानि काम करे छे अब पिता जी क्या करते हैं तो हमने बढ़ा था कि पिता जी इंजिनियर हैं पिता जी जो है वो इनजिनियर है और माता जो है वो शिक्षिका है और माता जो है वो है शिक्षिका माता मौले मतुन लिखा मौले मतुन लिखा शिक्षिका इसके बाद यजभू याने जाए छे यजभू सईद इला मस्जित फी अलमसाए यजभू जाए छे सईद इला मस्जित फी अलमसाए तो साम को साम को सईद मस्जिद में जाता है और बक्र जो है वो उम्मलकुरा यूनिवरस्टी में पड़ता है तो जामियतुन ये यूनिवरस्टी का नाम है जामियतुन इसके बाद तजहबू यानि इस्त्री लिंग के लिए तजहबू का इस्तमाल करते है तजहबू जैनब इला रोजति अत्फाल यानि जैनब जो है वो नरसरी में जाती है इसके बाद नौमी खाली जग्या है तलाबु इल्म यानि इल्म हासिल करना सभी मुसल्मान मर्ब और औरतों पर जरूरी है बस बच्चो अब ये खाली जग्या अपनी दोसों पाने की अर्बी की नौट में लिख लेंगे एक बार अच्छे अक्सर में किताब का पाना नंबर 9 किताब का पाना नंबर 9 है और ये खाली जग्या अपनी नौट में एक बार अच्छे अक्सर में लिखनी है बस खुदा हाफिस